हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ mango ice cream का रेसिपी। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें आम को छील लेना है। ये देखिए आप इसी तरीके से छीलने से हम इसे छील लेंगे और दो आम छील लेंगे। इसे छीलने के बाद इसके छोटे छोटे पीसेस काट लेंगे। इस तरीके से देखिए छोटे छोटे पीसेस काट लेंगे। फ्रेंड्स, ये mango ice cream बनाना बहुत ही आसान है। एक बार इसे आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। और हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आम को छीलने के बाद इसे मिक्सर जार में डाल देंगे। दो चम्मच चीनी डाल देंगे और आधा कप दूध डालेंगे इसी में। और इन सबको डालने के बाद इसे अच्छी तरह से पीस कर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने दो छोटे छोटे बाउल ले लिए हैं। इसी में थोड़ा सा बादाम कटा हुआ डाल देंगे। आपके पास जो भी मेवे हों आप डाल सकते हैं, काजू पिस्ता भी इसी में डाल सकते हैं। और इसमें इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने एक प्लास्टिक रैपर ले लिया है। इसको इस तरीके से लगाकर ऊपर से रबड़ लगा देंगे, पैक कर देंगे इसे खूब अच्छी तरह से। अगर मैं आपके पास सिल्वर पेपर है तो आप उसे भी लगा सकते हैं। और इसी तरीके से दोनों बाउल को पैक कर देंगे। और अब इसे फ्रिज में रख दिया है मैंने। रात भर इसे जमने देंगे, सुबह हम इसे निकालेंगे। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमारा mango ice cream बनकर तैयार हो गया है। ये खूब अच्छी तरह से जम गया है। चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं एक बर्तन में। और अब हमें करना क्या है, एक बाउल में थोड़ा सा पानी ले लेंगे। इस तरीके से रख कर हिलाएँगे। बस एक मिनट हमें इस तरीके से पानी में डाल के रखना है। और अब हम इसे प्लेट में पलट देंगे। और ये देखिए इसी तरीके से इसे हम पलट देंगे। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा आइसक्रीम अच्छी तरह से जमकर तैयार हो गया है। चलिए इसे मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, एक बार आप ज़रूर से ट्राई करिएगा फ्रेंड्स हमारा ये रेसिपी। फिर मिलते हैं अपने अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।